हम आज बात कर रहे हैं कि बड़ी बड़ी बीमारीओं को जोतिश के छोटे छोटे उपायों से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं सबसे पहले जानते हैं कि बीमारीओं का ग्रहों से और किस्मत से क्या कनिक्षन है देखिए शरीर में कुल मिलाकर पांच तत्व होते हैं पृत्वी, जल, अगनी, वायु और आकाश पांच तत्व और तीन धातुएं कफ, वात और पित ये पांचों तत्व और तीनों धातुएं नौ ग्रहों से नियंत्रित होते हैं जब कोई तत्व या धातु कमजोर होती है, तब शरीर में बीमारियां बढ़ जाती हैं अगर तत्व से संबन्धित या धातु से संबन्धित ग्रहों को आप ठीक कर लें तो आप अपने शरीर की बीमारियों को दूर कर सकते हैं कुंडली का अध्यन करके ये जान सकते हैं कि कौन सा तत्व कुंडली में कमजोर है कौन सा तत्व कुंडली में गड़बड है और जब आप उस तत्व को बेहतर करने का प्रयास करते हैं तो आप स्वस्त होने शुरू हो जाते हैं पांच तत्व अगर कुंडली में सामानिता बैलेंस होते हैं तो आदमी जल्दी बीमार नहीं पड़ता है सबसे पहले जिस बीमारी की बात करेंगे वो है सरदी जुखाम और खासी आम तोर पर सबसे ज्यादा और सबसे जल्दी जो बीमारी परिशान करती है वो है सरदी जुखाम और खासी कारण क्या है आम तोर पर ये तुरंट होने वाली बीमारिया सामान्यतह चंद्रमा से संबंद रखती है और मंगल रोग प्रतिरोधक शमता का स्वामी है इसलिए कभी कभी मंगल से भी संबंद रखती है चंद्रमा के कारण ये लगातार सांस की बीमारियां और जकडन, कंजेशन बनाए रखती है जिनका चंद्रमा गडबड होता है मौसम बदलने के साथ उन्हें सरदी जुखाम शुरू हो जाता है लंग्स में, कोल्ड कफ की ये सब प्रॉब्लम्स परिशान करनी शुरू कर देती है और अगर इसमें मंगल भी आ गया तो शुरुवात होती है सरदी जुखाम से और बाद में ये समस्याएं बुखार में बदल जाती है यानि सरदी जुखाम के साथ व्यक्ती को बुखार हो जाता है अगर आपको ये समस्या सरदी की जुखाम की जकडन की बुखार की अकसर रहती हो नियमित रूप से रहती हो ऐसे लोगों को देर रात तक जगने से और देर तक सुबह सोने से बचना चाहिए अगर आप देर रात तक जगेंगे तो चंद्रमा का पार्ट आपका कमजोर होगा और सुबह अगर देर तक सोएंगे तो एनरजी लेवल खराब होगा इसलिए देर रात तक जगने और देर से सोने से बचिये चांदी का एक गिलास खरीद लीजिए चांदी के गिलास से पानी पीजिए या जहां पीने का पानी रखते हैं जग में बरतन में मटके में उस पात्र में एक चांदी का सिक्का डाल करके रखियेगा रोज सुबह सनान करिये और उगते सूर्य की रोशनी में पीट करके लगभग 10 मिनट तक या कम से कम 5 मिनट तक रोज बैठिये ये छोटे छोटे काम अगर आप करने लगें तो जो सर्दी जुखाम की समस्या है जो कोल्ड कफ कंजेशन की समस्या है जो बुखार की समस्या है इससे आपको जल्दी छुटकारा मिल जाएगा आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए आइस्टो तक एप और चुटकी में जुड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट एस्टॉलोजर से